इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं whatsapp की एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में और एक अपडेट के बारे में भी। जानकारी ये कि एक बहुत बड़ी वल्नरेबिलिटी सामने आई है whatsapp में, जिसमें कोई भी इंसान अगर वीडियो कॉल उठाता है किसी भी नंबर से तो उसके मोबाइल फोन में जो बुरे लोग हैं वो कुछ भी कर सकते हैं। मतलब वीडियो कॉल में कुछ कमी पाई गई है whatsapp के, रिमोट कोड एग्जीक्यूशन जैसी कोई वल्नरेबिलिटी पाई गई है जो कि ऐसे कोड एग्जीक्यूट हो जाते हैं आपके फोन में। लोग बहुत डरे हुए हैं, लोगों को पता नहीं है कि करना क्या है। आखिर पता है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो टेक्नोलॉजी पर ट्रस्ट नहीं करते। उनको ये लगता है कि भाई टेक्नोलॉजी है, अगर मेरा फ़ोन हैक हो गया तो क्या होगा, मेरा फ़ोन का डेटा किसी के पास चला गया तो क्या होगा। इस चीज़ से बहुत सिंपली बचा जा सकता है अगर आप थोड़े से सतर्क रहें। आपने अगर अपने फ़ोन में डेटा बचाने के लिए ऑटोमेटिक एप्लीकेशन अपडेट को डिसेबल कर रखा है तो ये आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, आपको इनेबल कर देना चाहिए। लोग क्या करते हैं, अरे जियो का डेटा डेढ़ जीबी मिलता है, इसमें भी ये प्ले स्टोर सारी एप्लीकेशनों को अपडेट करता रहता है रात में, मेरा डेटा तो इसमें ही खत्म हो जाता है। तो लोग क्या करते हैं, उसे डिसेबल कर देते हैं। इससे ये होता है कि जो भी एप्लीकेशंस आपके फोन में डली हुई हैं वो अपडेट नहीं हो पाती खुद से, और अगर कोई पुराना वर्जन है वही चलता रहता है काफी वक्त तक। और ऐसा होता है कि पुराने वर्जन में कोई कमी पाई जाती है जिसका बुरे लोग, हैकर्स फायदा उठा सकते हैं। सो आपने तो ऑटोमेटिक अपडेट ना लगा नहीं रखा और किसी को ध्यान भी नहीं रहता अपनी एप्लीकेशन को अपडेट करना भी है। इससे आपको नए फीचर नहीं मिल पाते। जैसे whatsapp अगर कोई नया फीचर लेके आता है, मैं बताता हूं कि अरे भाई देखो whatsapp ये फीचर लेके आया है, फिर आप लोग अपने फोन में देखते हो कहीं तो नहीं है, पागल है क्या? अरे मैं पागल नहीं हूं, अपडेट कर लो। तो whatsapp अपडेट करना जरूरी है। अब ये जो कमी आई है, बहुत लोग ग्रसित हो रहे हैं इससे। बचा कैसे जाए? भारत सरकार और जितनी भी एजेंसीज हैं खुद ये बोल रही हैं, बचा कैसे जाए? बहुत सिंपल है, या तो ऑटोमेटिक इनेबल कर दो अपडेट, उससे सारी एप्लीकेशन को अपडेट कर लो, या तो सिर्फ whatsapp को प्ले स्टोर पर जाकर अपडेट कर लो और आप सेफ एंड सिक्योर हो जाओगे। सिंपल सी बात है। एक और अपडेट निकल कर आ रहा है कि अब जैसे जूम में आप लिंक्स भेज सकते थे ना वीडियो कॉल के लिए, जैसे आपकी कोई जूम मीटिंग है तो आपने ऑन कर लिया अपना जूम, उसमें लिंक भेजा और उस लिंक पर जो भी क्लिक करेगा उस आपकी वीडियो कॉल को ज्वाइन कर सकता है और आपके साथ बातें कर सकता है, मीटिंग कर सकता है, मजे कर सकता है, मजे इन द सेंस बातों बात कर सकता है। अब ये चीज whatsapp में भी आ गई है कि आप लिंक जनरेट करके आप क्रिएट वीडियो कॉल लिंक करेंगे, उस लिंक को आप किसी भी whatsapp पर भेजेंगे तो कोई सेव करने की, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही वो इंसान उस लिंक पर क्लिक करेगा वो आपकी वीडियो कॉल में शामिल हो जाएगा। ये चीज जूम के साथ टैकल करने के लिए whatsapp ने अनाउंस की है, लॉन्च की है, जिसका आप फायदा उठा सकते हैं। अगर आप अपडेट कर लो तो आपको मिल जाएगा, जिन लोगों को नहीं मिला है अपडेट बहुत जल्दी मिल जाएगा। सो ये कुछ जानकारी है whatsapp से रिलेटेड जो मैंने आपको बता दी, जो इंपॉर्टेंट है। और आपको पता ही होगा कि whatsapp का कंपेनियन मोड आ चुका है, जिससे आप एक whatsapp अकाउंट को चार डिवाइसेस में चला सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं, आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, ठीक है। और इथिकल हैकिंग सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन चेक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.